नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूब क्रिएटर्स हैं जो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जाकर अपना चैनल क्रिएट करते हैं, लेकिन जो मोनेटाइजेशन का पॉलिसी है जिसके लिए क्रिएटर्स को एक साल के अंदर वन के सब्सक्राइबर यानी कि एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा करना होता है। सपोज डेट आप मान के चलिए कि किसी भी क्रिएटर्स के चैनल पे अगर एक साल के अंदर चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा नहीं हो पाता है, या फिर सब्सक्राइबर पूरा हो जाता है वॉच टाइम पूरा नहीं होता है, या फिर वॉच टाइम ही पूरा हो जाता है सब्सक्राइबर पूरा नहीं होता है। सीधा सीधी मतलब यहाँ पे हमें ये समझना है कि जो मोनेटाइजेशन के लिए सब्सक्राइबर और वॉच टाइम का क्राइटेरिया है वो अगर पूरा नहीं होता है तो क्या उस स्थिति में उस क्रिएटर्स का चैनल वहाँ पे बर्बाद होने वाला है या फिर वो चैनल का monetization enable हो जाएगा, वो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि यूट्यूब को जो मोनेटाइजेशन पॉलिसी के लेकर आज के डेट में जो रूल और रेगुलेशन है, ये अगर पिछले एक साल पहले की बात करें या फिर दो साल पहले की बात करें तो उस समय कुछ अलग था। दोनों में सिमिलरिटी एक ही था कि जैसे आज के डेट में भी यूट्यूब मोनेटाइजेशन आपको कराने के लिए एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा करना होता है। यही पॉलिसी आज से दो साल पहले भी था, यानी कि दो साल पहले भी मोनेटाइजेशन के लिए आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा होता था। लेकिन दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क काफ़ी बड़ा बदलाव कर दिया गया है। जैसे दो साल पहले क्या होता था कि मान लीजिए हम आज के डेट में, दो साल पहले की बात आपको बता रहे हैं कि जैसे मान लीजिए आज के डेट में हम चैनल क्रिएट कर देते थे तो जो मोनेटाइजेशन पॉलिसी के लिए एक हज़ार काउंटिंग किया जाता था वो चैनल बनाने के दिन से काउंट नहीं किया जाता था। जिस समय आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते थे उस समय से लेके एक साल तक काउंट किया जाता है। पहले और आज में ये फर्क हो गया है कि पहले आप YouTube channel बनाते थे तो YouTube channel बनाइए, दो चार वीडियो अपलोड कर दीजिए और उसी समय मोनेटाइजेशन के लिए आप अप्लाई कर दीजिए, उस समय अप्लाई का आपको ऑप्शन मिल जाता था। लेकिन आज के डेट में क्या हो गया है कि अप्लाई का आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। अप्लाई का ऑप्शन तभी काम करेगा जब आपके चैनल पे चार हज़ार घंटा और एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा हो जाएगा। तो यही दो फर्क है, यही दो फर्क यानी कि दो साल पहले जाते तो आप चैनल आज की आज बनाइए और कल मोनेटाइजेशन आप अप्लाई कर दीजिए। लेकिन आज के डेट में क्या हो गया है कि अगर आज आप चैनल बनाते हैं तो आपको अप्लाई का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपके चैनल पे एक हज़ार घंटा और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा होता है, यानी कि सॉरी एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा होता है। अब यही दो फर्क हो गया है। तो पहले वाले में जो एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा का जो डिमांड होता था वो जिस समय आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते थे उस दिन से काउंट किया जाता था। उस स्थिति में क्रिएटर्स करते क्या थे कि शुरू में जब वो चैनल बनाते थे तो मोनेटाइजेशन अप्लाई नहीं करते थे, पहले देखते थे कि चैनल को थोड़ा सा ग्रो करा देते थे।
कुछ व्यूअर्स को अपने से जोड़ लेते थे, कुछ चैनल पर सब्सक्राइबर गेन कर लेते थे। अब जब उनको मालूम चल जाता था कि कुछ व्यूअर्स हमसे जुड़ चुका है, उस समय वो जाकर अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते थे और उस समय से तुरंत उनका जो चैनल का क्राइटेरिया होता था चार हज़ार घंटा वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर बड़े ही आसानी से मिल जाता था। लेकिन आज के डेट में यही जो पॉलिसी है वो जिस दिन आप चैनल बनाते हैं उसी दिन से लेकर एक साल तक काउंट किया जाता है। ये दो ही फर्क हो गया है यूट्यूब मोनेटाइजेशन पॉलिसी को लेकर। तो यही दो फर्क है। तो इसका मतलब एक चीज आज के डेट में सीधा सीधी आप समझ जाइए कि अगर आप चैनल बनाए हुए हैं और एक साल पूरा हो चुका है और एक साल के अंदर आपके चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है, तो इतना आप सीधा सीधी भाषा में जरूर समझ जाइए कि उस चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं होगा, यानी कि आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई ही नहीं कर सकते हैं। अगर अप्लाई हो भी जाता है तो उसको वहां से यूट्यूब की तरफ से रिजेक्ट कर दिया जाता है। कई केसेस में ऐसा देखा जरूर गया है कि यूट्यूब कुछ क्रिएटर्स को कुछ मोहलत दे देता है, यानी कि जैसे आप अप्लाई करते हैं, देखता है कि 12 महीना में आपके वॉच टाइम का जो क्राइटेरिया है वो पूरा नहीं हुआ है, तो यूट्यूब एक नोटिफिकेशन उस क्रिएटर्स के पास भेजता है कि भाई आपको एक महीना का एक्स्ट्रा समय दिया जा रहा है, उस एक महीना में जो घटा हुआ वॉच टाइम या फिर सब्सक्राइबर है उसको आप पूरा कर लीजिए। तो इस स्थिति में काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जिनको यूट्यूब की तरफ से ये मौका जरूर दिया गया है, लेकिन एक महीना से ज़्यादा का मौका नहीं दिया जाता है। तो अगर हो सकता है आपके चैनल का क्राइटेरिया पूरा नहीं हुआ और अगर यूट्यूब की तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है तो ज़रूर आपको मोहलत मिलेगा। लेकिन अगर यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन नहीं आया है और एक साल के अंदर आपके चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है, तो आप बिल्कुल हंड्रेड टेन परसेंट वहाँ पे यकीन कर लीजिए कि आपके चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं होगा।